मार्च को होशियार सिंह, केएल ठाकुर और आशीष शर्मा ने विधायक के पद से इस्तीफा दिया था, लेकिन विधानसभा अध्यक्ष ने अभी तक इन विधायकों के इस्तीफे स्वीकार नहीं किए हैं।
से माननीय सीनियर एडवोकेट कपिल सिब्बल जी और उनके साथी एडवोकेट्स वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से ही आर्ग्यूमेंट्स कर रहे थे और अगली मंगलवार को भी एक्सपेक्टेड है कि वो वीडियो कॉन्फ्रेंस से ही आर्ग्यूमेंट्स करेंगे। परंतु इस मामले की जो सुनवाई है वो कोर्ट आवर्स के बाद भी होगी। चार बज के पंद्रह मिनट से मंगलवार शाम को सुनवाई शुरू होगी, ऐसा न्यायालय ने आज आदेश किया है। सिब्बल जी और उनके साथी एडवोकेट।
तो आपको बताते चले कि बाईस मार्च को तीन निर्दलीय विधायकों का इस्तीफा हुआ था। देहरा से होशियार सिंह, नालागढ़ से केएल ठाकुर, हमीरपुर से आशीष शर्मा ने इस्तीफा दिया था। विधानसभा अध्यक्ष ने स्वीकार नहीं किया इस्तीफा। निर्दलीय विधायकों ने इस्तीफे के खिलाफ कोर्ट का रुख किया और कहा कि अपनी इच्छा से इस्तीफा दिया है। विधानसभा अध्यक्ष के कारण बताओ नोटिस दिया था। इन विधायकों ने दस अप्रैल को इसका जवाब दिया था।